तेजस्वी के की राजनीति में उनके भविष्य के सबसे बड़े बाधक जो हैं वह लालू प्रसाद जी हैं।
हम्म।
विलय जब होगा दोनों का होगा ना, तो उसमें वो उसमें उसमें थोड़े जाएगा। मैंने पहले भी कहा कि दोनों पार्टियां समान विचार की हैं और दोनों के पार्टियां अलग-अलग हैं, तो वो ऐसे ही लगभग मानिए कि एक माँ है तो दूसरा मौसी का घर है।
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। महज कुछ ही महीने हुए हैं Nitish Kumar को एनडीए से अलग हुए। Bihar में महागठबंधन की सरकार में है Nitish Kumar, लेकिन अब चर्चाएं हो रही है कि क्या जदयू का विलय राजद में आगे आने वाले समय में हो जाएगा। इसकी खूब चर्चा राजनीतिक गलियारे में हो रही है। इस विषय पर हमारे साथ बात करने के लिए हैं जदयू के पूर्व एमएलसी प्रेम मणि सर। सर, स्वागत है आपका News4Nation में।
नमस्कार।
सर, जो चर्चाएं उठ रही है, आ, क्या लगता है उसमें कितनी सच्चाई है? पहले
देखिए, दोनों पार्टियां पहले एक थीं, जनता दल थी पार्टी, और चौरानवे में कुछ कारणों से नीतीश जी अलग हुए जनता दल से, समता पार्टी उन्होंने बनाई।
जी।
अलग होने का कारण था लालू जी उस समय चूँकि नेता थे, Bihar के सत्ता में थे, मुख्यमंत्री थे, तो उनका जो आचार और व्यवहार जो था वह उसके विरोध में ये लोग अलग हुए थे। चौदह सांसद जो जनता दल के थे वो अलग होकर के उन लोगों ने समता पार्टी बना ली थी। अब जब लालू जी से कोई विरोधी ही नहीं रह गया, लालू जी जब दोनों साथ चल रहे हैं, दोनों में छन रही है और दोनों एक साथ बात कर रहे हैं, तो वही जब बात खत्म हो गई, जो आधार था अलग होने का, जो आधार था वो खत्म हो गया है, तो स्वाभाविक तो यही है कि दोनों फिर एक हो जाएं। पार्टी तो एक ही थी, पहले भी पार्टी एक थी, दोनों एक ही स्कूल से आए हैं, चौहत्तर मूवमेंट से निकले हैं, कर्पूरी ठाकुर के नेतृत्व में लोगों ने काम किया है। बाद में भी जनता दल जब बना था अठासी में, जब जनता दल बना तो दोनों साथ साथ थे, एक ही राजनीति में एक ही विचारधारा के लोग रहे हैं, जो भी विचारधारा हो, लेकिन एक उसी विचारधारा में थे। लोक दल, जनता दल, ये सब पार्टियों में लोग होते आए। अलग हुए तो मनों का बिखराव था, जो दोनों के मन थे अलग-अलग बिखरे हुए थे और मनभेद था, मतभेद कुछ नहीं था, केवल मनभेद था।
जी। जी।
तो मनभेद खत्म हो गया तो फिर स्वाभाविक है कि दोनों पार्टी एक हो जाए। और अगर हो जाता, दोनों पार्टियां मिल जाती हैं, तो मैं नहीं समझता हूं कि यह कोई बड़ी बात होगी, यह स्वाभाविक बात यही है। ना एक होते हैं, यही अस्वाभाविक है।
सर, इसलिए सवाल हमारा आपसे रहा क्योंकि आपका राजद से भी पुराना संबंध है, जदयू से भी पुराना संबंध है, दोनों में रह करके आपने राजनीति की Bihar में। अब क्या लगता है कि अगर विलय राजद में हो जाती है जदयू का, तो फिर Nitish Kumar का कितना प्रभाव रहेगा Bihar में, कि या खत्म हो जाएगा?
हमें यह बात तो एक तो सिरे से समझ नहीं रहे, राजद और जनता दल यू, मैंने पहले भी कहा कि दोनों पार्टियां समान विचार की हैं और दोनों के पार्टियां अलग अलग हैं, तो वो ऐसे ही लगभग मानिए कि एक माँ है तो दूसरा मौसी का घर है, वो यही अंतर था। लोग घर जरूर अलग अलग हो गया था।
जी।
या दो पट्टीदार जो हो सकते हैं, अगर वो ऐसे कहें तो दो पट्टीदार का, ये तो जर्मनी दोनों दो जर्मनी जब मिल करके फिर एक हो सकता है, तो दो पार्टियां एक क्यों नहीं हो सकती हैं? वह बिल्कुल स्वाभाविक है कि एक हो जाएंगे। लेकिन अगर Nitish Kumar का कहते हैं कि प्रभाव क्या होगा, तो मैं नहीं समझ रहा हूं कि उनके प्रभाव में क्या कमी आएगी। Nitish Kumar बुजुर्ग नेता हैं, लालू जी अस्वस्थ रहते हैं, वो तेजस्वी अभी नए हैं, तो स्वाभाविक है लीडरशिप नीतीश जी के या में रहेगा।
जी। जी।
अब सत्ता में, पार्टी में सबसे बड़ा होता है लीडरशिप, नेतृत्व, तो वह किसी पद पर, गांधी जी किसी पद पर रहे चाहे नहीं रहे, अब कांग्रेस में जब तक गांधी रहे तो उसके वो नेतृत्व उनके हाथ में था, वह सब कुछ उसके वो थे, तो वह तो स्वाभाविक है कि Nitish Kumar रहेंगे।
जी। हम्म
लालू प्रसाद जी हैं तो वो भी रहेंगे, और लालू प्रसाद जी अस्वस्थ हैं तो स्वाभाविक है कि नीतीश जी की ही इसमें चलेगी, इसमें तो कोई बिल्कुल समझदारी की बात है।
जी।
कार्यकर्ताओं के स्तर पर मैं समझता हूं कि जो राजद के कार्यकर्ता हैं और जदयू के कार्यकर्ता हैं, दोनों खुश हैं, दोनों खुश हैं कि अलग अलग रहने से दोनों परेशान थे, अब दोनों मिल करके इकट्ठे हुए हैं तो दोनों मैं मैं समझता हूं कि दोनों प्रसन्न हैं।
जी। जी।
मैं हूं कि नहीं हूं कहीं यह अब बात नहीं है, मैं अपने कारणों से अलग हूं, मेरी और दिलचस्पी दूसरे कामों में भी थी, मैं अपने को मैंने अलग कर लिया है। लेकिन जो कार्यकर्ता हैं राज, राजद के या जनता दल यू के, दोनों प्रसन्न हैं।
हम्म।
मैं देख रहा हूँ, बात होती है हमारी भी लोगों से, तो वो दोनों प्रसन्न हैं। इसमें Nitish Kumar जी का नेतृत्व स्वाभाविक रूप से आगे रहेगा, क्योंकि तेजस्वी भी जो बार बार वो अपना जो सार्वजनिक रूप से भी उनके प्रति सम्मान प्रकट कर रहे हैं, सार्वजनिक रूप से उनको पैर छू रहे हैं, सम्मान प्रकट कर रहे हैं उनके नेतृत्व में, तो यह तो दिख रहा है कि Nitish Kumar जी का आ, इसमें प्रभाव बढ़ेगा ही, तो वह दिख।
जी।
लेकिन
लेकिन लोगों में उनकी उनकी एक जो छवि बनी हुई है, विकास पुरुष, समाजवादी पुरुष, तो फिर वो, वो उसका क्या होगा?
हाँ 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 वाह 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 वाह,
क्योंकि bihar में तो वो हमेशा जंगल राज की चर्चा करते रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल वाह,
bihar में वो आज भी, आज का भी लेटेस्ट अगर बयान देखा जाए Nitish Kumar का, तो उन्होंने कहा कि पहले की क्या चीज़ें थी, शाम में ही दुकानें बंद हो जाती थी, तो वो, क्या वो सब चीज़ें जो है क्या राजद को नहीं खटकेगा क्या?
राजद को खटकने की बात नहीं है। देखिए राजद यहाँ और जब दोनों मिल जा रहे हैं, दोनों आज एक हुए हैं, नेतृत्व Nitish Kumar के हाथ में है, मुख्यमंत्री वो हैं, और जो राजद के जो नेता जो हैं वो भी उनको नेता मान रहे हैं। अब ये मैं बहुत पहले से कहते रहा हूँ, फिर मैं दोहरा रहा हूँ कि लालू प्रसाद जी का व्यक्तित्व जो है उसके कारण राजद को पहले से नुकसान होता रहा। मैं जब था वहाँ तब भी मैं कह रहा था कि लालू प्रसाद जी के तस्वीरों को हटाइए, उनसे जनता नफरत करती है।
हम्म।
और पिछले चुनाव में लालू प्रसाद जी की तस्वीर भी हटाई गई, वो कहीं गए भी नहीं, तो उसका बहुत अच्छा प्रभाव पड़ा।
अगर लालू प्रसाद यादव हट जाएंगे तो सारी चीजें धुल जाएंगी,
बहुत कुछ, बहुत कुछ धुल जाएंगी। और वह अभी भी मैं कह रहा हूँ कि तेजस्वी के की राजनीति में उनके भविष्य के सबसे बड़े बाधक जो हैं वह लालू प्रसाद जी हैं।
हम्म।
दोनों तो बाप बेटे हैं और हम तो तेजस्वी की बार बार तारीफ कर रहे हैं, लालू प्रसाद की बार बार आलोचना कर रहे हैं कि उनके कारण राजद को पहले भी नुकसान हुआ है। देखिए उन्नीस सौ या दो हज़ार नौ का जब चुनाव हो रहा था तो उस समय
फिर तेजस्वी तो कमजोर हो जाएंगे।
कमज़ोर नहीं होंगे, फिर मैं कह रहा हूँ कि मजबूत होंगे।
कैसे?
वह लालू प्रसाद जी के लालू प्रसाद जी के हट जाने से राजद पूरी पार्टी मजबूत होगी तो तेजस्वी मजबूत होंगे ना। वह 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 उनके कारण बार बार देखिए, वो दो उपचुनाव हुए इधर बाद में, दोनों में हार गए, दोनों में गए लालू जी और हार गए।
ऐसा जी।
वह मुजफ्फरपुर में चुनाव हुआ, वो चाहे मैं नहीं गए और आ, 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 नहीं गए और वहाँ जीत हुई।
हम्म।
वह मैं बार बार कह रहा हूँ कि वह पिछले चुनाव में लालू प्रसाद जी की तस्वीर भी हटा दी गई थी राजद के दफ्तर से, और केवल तेज तेजस्वी की तस्वीर थी, उसका प्रभाव पड़ा।
जी।
अकेले तेजस्वी घूमे, न कोई राबड़ी जी गई, न मीसा गई, न और कोई आ, आ, उनके परिवार के गए।
जी जी।
परिवार का जो की जो छवि आती है ना, वह उस परिवार की छवि से कि पूरा इकट्ठा परिवार दिखता है, उससे बहुत ही नकारात्मक प्रभाव जा रहा है।
जी जी। जी जी। प्रेम सर, एक सवाल यहाँ पर है कि आ, सिर्फ जदयू ही क्यों विलय करे, आरजेडी क्यों नहीं जदयू में विलय कर कर?
विलय तो दोनों का होगा, तो वो उस ये तो अजीब बात है, विलय जब होगा दोनों का होगा ना, तो उसमें वो उसमें उसमें थोड़े जाएगा। वह विलय तो विलय का मतलब ही होता है कि वह उसमें दोनों एक दूसरे में समाहित हो जाते हैं।
हम्म।
ये पहले भी हुआ है, जब जनता दल बना था उस समय भी कई पार्टियां थी, जनता जनता पार्टी थी, लोक दल था, और भी छोटी छोटी कुछ पार्टियां थी, मिल करके जनता दल बना।
हम्म। जी।
फिर जनता दल टूट गया, कई बार टूटा है जनता दल। अब उसकी लंबी कहानी होती है। मुलायम सिंह एक बार उससे हटे, फिर Nitish Kumar हटे, उससे हेगड़े हटे, अनेक लोग कई बार हटे हैं।
हम्म।
उस जब Nitish Kumar जी हटे थे, उसके तीन साल बाद फिर एक बिखराव हुआ संतानवे में, नाइन्टी सेवन में लालू जी और
जी। जी।
शरद जी, रामविलास जी, ये लोग अलग अलग हो गए।
हम्म। हम्म।
उन्होंने बनाया जनता दल, जनता दल तो था ही, इन्होंने राष्ट्रीय जनता दल बना लिया।
हम्म।
इसलिए कि हुआ था बोम्मई थे पार्टी के अध्यक्ष, जनता दल के अध्यक्ष, उन पर हवाला मामला जब आया तो उन्होंने पार्टी से अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया।
हम्म।
लालू जी को अध्यक्ष बना दिया गया। जब लालू जी पर चारा घोटाला का इल्ज़ाम आया तो स्वाभाविक था कि लोग मांग करते कि आप भी अब हटिए, तो इन्होंने कहा कि नहीं, इन्होंने अलग पार्टी बना ली।
हम्म। हम्म।
राजद ऐसे ही बनी थी। और जब शरद जी और रामविलास जी फिर अलग हो गए और लालू जी अलग हो गए, तो शरद और रामविलास जी का जो था वह जो जनता दल था वो और Nitish Kumar का समता पार्टी दोनों मिलकर के फिर जनता दल यूनाइटेड बन गया निन्यानवे में।
हम्म। हम्म। जी।
फिर एक बार ही लोग अलग हुए चार महीने के बाद, फिर 2003 में इकट्ठे हुए।
जी।
तो ये सब इकट्ठा होना और अलग होना इन लोगों में, समाजवादी पार्टियों में होते रहा है। इसलिए यह जब होगा तो मुझे तो कोई आश्चर्य नहीं होगा।
अगर विलय हो जाएगा तो उसका लीड कौन करेगा?
लीड तो समय बताएगा कौन करेगा। अब नीतीश जी जब तक हैं तब तक नीतीश जी को जो नई पार्टी जो भी विलय करके कोई मान लिया कि नई पार्टी का नाम ही हो जाए तो जनता दल ही हो जाए, जनता दल यूनाइटेड हट जाए और राष्ट्रीय भी हट जाए, तो एक पीछे से हट जाए और आगे से हट जाए तो केवल जनता दल रह जाएगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
जनता दल तो बीच में है ही, राष्ट्रीय जनता दल और जनता दल यूनाइटेड, तो एक से राष्ट्रीय हट जाए और एक से यूनाइटेड हट जाए तो जनता दल रह जाएगा।
जी। जी। जी।
तो कॉमन मान लिया कि जनता दल रह जाएगा तो जन जो भी पार्टी बनेगी उसमें कौन ऐसा बेवकूफ़ होगा कि कहेगा कि Nitish Kumar को इसमें महत्व नहीं दो, क्योंकि उनके महत्व देने से उनके व्यक्तित्व से तो उसको कुछ लाभ ही मिलेगा।
जी। हम्म। कार्यकर्ता कार्यकर्ता नीतीश को मानेंगे नेता?
क्यों नहीं आ, मा, मानेंगे, मान चुके हैं वो कार्यकर्ता क्या सारे एमएलए और या उन लोगों ने जो समर्थन दिया है ये तो हो चुका है।
जी।
वह नेता तो मान ही चुके हैं, तभी तो चीफ मिनिस्टर हैं। उनको पार्टी के लेवल पर तो उनको तैंतालीस पैंतालीस ही है, ज़्यादा उनसे कहीं ज़्यादा है राजद के पास, लेकिन उनको नेता मान चुके हैं तभी तो उनको मुख्यमंत्री के रूप में स्वीकारा है, या सार्वजनिक रूप से भी तेजस्वी उनको सम्मान व्यक्त कर रहे हैं बार बार।
जी। जी।
कौन सा पार्टी का नेता उनको सम्मानित नहीं कर रहा है, सब लोग सम्मान दे रहे हैं। इसलिए यह हमारे समझ से स्वाभाविक है कि वह स्वाभाविक रूप से वो नेता होंगे। लालू जी का है, यह जरूर है कि राजद का जो अपना वोट बैंक है वह लालू जी का यादवों के बीच अपना प्रभाव है और रहेगा, लेकिन गैर यादव मतदाता लालू प्रसाद से हेट करते हैं, एक नफरत करते हैं।
हम्म। जी। ऐसा तो नहीं ना कि इस्तीफा देने के बाद ये सब बातें उठ रही है?
नहीं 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 नहीं, हेट करते हैं। वह मैंने पहले भी कहा है, ये पहले भी मैंने बोला है, यह यह बात मैं पहले भी कहा है कि लालू जी को तेजस्वी को अब सौंप देनी चाहिए कमान, और तेजस्वी में उन्हीं के बेटे हैं, अलग नहीं है, लेकिन तेजस्वी का जो व्यवहार है वह थोड़ा सर्वस्वीकृत है, दूसरे लोग भी इसको नई पीढ़ी में भी लोग मानते हैं।
जी। जी जी। जी।
देखिए पिछले चुनाव में ही इन्होंने जैसे ही दिया बेरोजगारी का, सभी जाति के बेरोजगार नौजवानों में एक उत्साह का भाव आया।
हम्म। बिल्कुल।
और अभी जैसे उन्होंने छोटी सी बात है, छोटी छोटी बातें प्रभाव डालती हैं, वो शादी उन्होंने की तो जाति और संप्रदाय सबके या को तोड़ करके जो उन्होंने जब शादी की, इसको सब यह उम्मीद आप लालू प्रसाद से नहीं कर सकते थे।
हम्म। हम्म। अलग उठ करके उन्होंने ये की जी।
और यही लालू प्रसाद से दूरी, चूँकि नई पीढ़ी जो है, नई पीढ़ी नए तरीके से सोचती है।
हम्म। जी।
लालू प्रसाद के सोच का तरीका है वह नब्बे के इर्द गिर्द का, नब्बे के पहले का, वो तीस साल हो गया, बत्तीस साल हो गया, वो एक पुराना समय हो गया।
हम्म। जी।
उस समय के तकनीक से आज के नौजवान नहीं सोचते हैं जो उस समय जन्म।
नीतीश जी नया सोचते हैं क्या?
नीतीश जी भी अब थक चुके हैं, इसलिए भविष्य तो देखिए नए लोगों का होगा, वो तेजस्वी हो या और कोई दूसरा हो।
जी।
नीतीश जी का, नीतीश जी तो खुद कह चुके हैं कि अब अब नए लोगों के हाथ में आ, आ, राजनीति होगी, वो तो खुद कह रहे हैं। और ये कहने की क्या बात है, वह बहत्तर साल की उम्र हो गई, बहत्तर साल की उम्र हो गई, स्वाभाविक है, या तो मैं हूँ या नीतीश जी हो, कोई भी हो, तो ये तो स्वाभाविक है।
स्पष्ट हो चुकी है। जी जी।
जो एक उम्र है, फिजिकली वो थक चुके हैं और वो जानते हैं कि वो बहुत समय रहेंगे, तो प्रकृति के नियम को तो नहीं ना बदल देंगे।
हम्म।
वह ऐसा नहीं ना कि वह दो सौ साल तक जिएंगे, वह कोई भी, हम भी, हम ही हैं, कोई भी है, वह उसके जीवन की एक सीमा होती है और वह जो स्वीकार लेता है कि हमारा काम इतना है तो काम समेटने लगता है।
जी।
तो Nitish Kumar अपना काम समेट रहे हैं, तो अच्छी बात है।
जी।
वह समय और उसी का उद्गार व्यक्त कर रहे हैं कि अब नए लोगों के हाथ में राजनीति होनी चाहिए, वो तो खुद कह रहे हैं।
बिल्कुल।
तो लेकिन नेतृत्व, नेतृत्व तो नाम का भी होता है, बाद में भी रहता है। लालू प्रसाद, लालू प्रसाद ने एक समय एक काम किया था दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे से लेकर पंचानवे तक।
जी।
दरअसल होता है ना कि राजनीति में जैसे दवाएं होती हैं, एंटीबायोटिक दवाएं कुछ दिन के बाद बंद कर देनी चाहिए और नहीं तो नुकसान करने लगता है। तो इन लोगों को भी एक समय के बाद राजनीति से हट जाना चाहिए था, नेतृत्व सौंप देना चाहिए था। वह लालू जी हों या नीतीश जी हों, वह एंटीबायोटिक दवाओं के की तरह एक समय से ज़्यादा चल गए हैं दोनों।
जी। हम्म।
दोनों की सीमा एक सीमा पर इस इन दवाओं को रोक देना चाहिए था। ये दुर्भाग्य है इस समय का, हमारी bihar की राजनीति का, कि यह नहीं हो पाया है।
हम्म। जी बिल्कुल।
अभी देखिए पैंतालीस दिन हुआ लिज ट्रस का वहाँ ब्रिटेन में, कहा कि भाई मैं नहीं काम कर कर रही हूँ, प्रधानमंत्री के पद पर जो मैंने वादा मैंने वादा किए थे जनता से, मैं उसे पूरा नहीं कर रही हूँ।
जी।
उन्होंने इस्तीफा दे दिया। हिंदुस्तान का नेता ऐसा नहीं करता है। यह दुर्भाग्य है हमारी राजनीति का।
बिल्कुल।
और कुल मिलाकर के आपका सवाल यह था कि दोनों पार्टियां मिलेंगी तो वह स्वाभाविक है कि मिलेंगी, मैं बात फिर से कह रहा हूँ।
हम्म,
लेकिन लालू जी का की जो की जो चर्चा आपने की तो वह बिल्कुल स्वाभाविक है, पहले ही मैं कह चुका हूँ कि वह ज़्यादा आउटडेटेड हो चुके हैं, Nitish Kumar भी उस कगार पर हैं।
हम्म, जी।
तो अब नए लोग नए ज़माने की वो भाषा नहीं समझ रहे हैं।
जी बिल्कुल।
जाति बिरादरी, रोजगार का सवाल हो, शिक्षा का सवाल हो,
तब तो फिर bihar में दो ही पार्टियां बट जाएगी ना, बीजेपी और फिर एक जो नाम नया होगा वो।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आमने सामने की लड़ाई होगी। मैं समझता हूँ कि bihar के राजनीति के लिए भी बेहतर होगा।
जी।
कौन जीतेगा कौन हारेगा यह मैं नहीं कह रहा हूँ, लेकिन अब मैं समझता हूँ कि ज़्यादा बेहतर होगा।
लेकिन आगे चल के तो बहुत दिलचस्प होने वाला है।
मैं मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि सीधी लड़ाई होगी तो यह ज़्यादा प्रभाव होगा।
हम्म, प्रभाव दिखेगा। हम्म,
और मैं समझता हूँ कि जो नई राजनीति होगी, अब कौन, हम किसी की भविष्यवाणी नहीं कर रहे हैं कि वो कौन आएगा कौन जाएगा, लेकिन मैं समझता हूँ कि बीजेपी भी बहुत पुराने मामलों को लेकर के चल रही है और समाजवादी पार्टियां भी पुराने मामलों को लेकर के चल रही है।
जी जी। हम्म,
तो 21वीं सदी में नए नए जो राजनीति के नए बिंदु तलाशने होंगे कि वो पढ़ाई का, लिखाई का, वो स्वास्थ्य का, उनके रोजगार का, इनको जो डील करेंगे और जाति बिरादरी के सवालों को जो पीछे करेंगे वही राजनीति में आएंगे, वह चाहे यह जनता दल हो या कि बीजेपी हो।
मौका फिर नहीं मिलेगा। हम्म, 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 जी जी। बहुत बहुत शुक्रिया सर बात करने के लिए। तो आप सुन रहे थे क्या कुछ कहना था प्रेम मणि सर का। ये लालू प्रसाद यादव के साथ में भी राजनीति कर चुके हैं, Nitish Kumar के साथ में भी राजनीति कर चुके हैं और साथ ही साथ ये लेखक भी हैं। ये अपना अनुभव भी साझा करते हैं और अपने व्यक्तिगत अनुभव के अनुसार इन्होंने बता दिया कि जल्द ही जदयू का विलय आरजेडी में होने वाला है और bihar में बस दो ही पार्टियां बच जाए बच जाएगी, एक तो बीजेपी और एक दूसरा जो अलग नाम दिया जाएगा। देखने वाली बात होगी कि आगे आने वाले भविष्य में सर ने जिस तरह से दावा किया है, ये दावा कितना हद तक के सफल माना जाता है। इस करो बस इतना ही, बने रहिए News4Nation तक। अब तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। धन्यवाद।